Hello students, childpsychology बाल मनोविज्ञान के इस फोर्थ लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। कल हमने विकास की विशेषताओं को समझा था। क्या-क्या विशेषताएं हम कल देखे थे? कल हमने देखा था कि विकास क्या है, एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है। फिर से एक बार रिवीजन करेंगे कल हम जो पढ़े हैं, देखिएगा। पहला हमने क्या देखा था? सबसे पहले हमने समझा था कि विकास कंटिन्यू चलने वाली प्रोसेस है, सतत चलने वाली प्रक्रिया है, ये इसकी पहली परिभाषा है। क्या होता है कि जब बच्चा माता के गर्भ में होता है तब से लेकर वो क्या करता है, उसका जीवन पर्यंत तक विकास होता रहता है। तो ये इसकी पहली विशेषता हो गई। दूसरी विशेषता हमने क्या देखा था कि जो विकास होती है वो मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों होती है। ये दोनों क्वालिटीज क्या होते हैं आपके विकास में पाया जाता है। तीसरी हमने क्या परिभाषा देखी थी? तीसरा हमने समझा था कि विकास जो होता है वो लिमिटलेस होता है। लिमिटलेस होता है मतलब कि विकास जो होता है वो कभी खत्म नहीं होता है, इसकी कोई अपनी सीमा नहीं होती है। जबकि वृद्धि होती है वो एक समय के बाद रुक जाती है। ये हमने तीसरी विशेषता देखा था। इसके अलावा हमने चौथी विशेषता में हम देख रहे थे कि विकास का भी अपना एक क्या होता है, नियम होता है। तो विकास किस नियम से आगे बढ़ती है? जो विकास होता है वो सिर से पैर की ओर होती है। इसमें बच्चे का पहले क्या होगा, सिर का विकास होगा, फिर पैर का विकास होगा, फिर पैर से होते हुए धीरे-धीरे बच्चे के हाथ का विकास होगा, फिर बाकी सारे अंगों का विकास होगा। ये हमने एग्जाम के थ्रू, सॉरी इमेज के थ्रू समझा था। आगे हमने विशेषताओं में और क्या देखा था और इससे जो भी क्वेश्चन थे वो सब हम सॉल्व करते चल रहे थे। साथ ही हमने देखा था कि जो आपका विकास है वो हमेशा क्या होती है, सामान्य से विशिष्ट की ओर होती है। ये विकास की क्या है, विशेषताएं हैं। डेवलपमेंट क्या होता है आपका, जनरल से स्पेसिफिक की ओर होती है, ये हमने देखा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। और क्या देखा था हमने कि विकास जो होता है वो एक सीक्वेंस में आगे बढ़ता है, एक क्रम में आगे बढ़ता है। तो कल हम विकास की विशेषताओं को समझ रहे थे, आज हम विकास की अवस्थाओं को समझेंगे कि जो हमारा विकास होता है वो कितनी अवस्थाओं से होकर गुजरता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सामान्य, अ, मनोविज्ञान की भाषा में तो माना जाता है कि विकास का जो स्टडी किया जाता है वो किशोरावस्था तक किया जाता है। वास्तव में जो हमारा विकास होता है वो जीवन पर्यंत तक चलता है, वृद्धावस्था तक चलता है, क्योंकि हम जैसे जैसे जीवन में आगे बढ़ते हैं हम कई संभावनाओं, कई सिचुएशन, कई परिस्थितियों से होकर गुजरते हैं और कई सारे हम अनुभव पाते हैं। इस अनुभव के जरिए हम लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को सीखते हैं और ये सीखना ही हमारे विकास को प्रदर्शित करता है। चलिए आज हम देखेंगे स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट। हमारा जो डेवलपमेंट है उसके कितने सारे स्टेजेस हैं। तो सामान्यतः हमारे जो डेवलपमेंट का स्टेजेस है वो सात रूपों में होता है। कैसे होता है इसे समझेंगे इमेज के थ्रू। सबसे पहले जो हमारा विकास होता है वो गर्भावस्था से प्रारंभ होता है। ये जो इमेज है वो माता के गर्भ को दिखा रहा है कि जब बच्चा होता है माता के गर्भ में आता है तब से लेकर धीरे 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 आप देख सकते हैं कि बच्चे का किस प्रकार डेवलपमेंट होता है। फिर ऐसे बच्चों का डेवलपमेंट होते होते फाइनली बच्चा जब नाइन मंथ का हो जाता है तो बच्चों का क्या हो जाता है, गर्भ में विकास कंप्लीट हो जाता है। फिर बच्चा माता के गर्भ से बाहर आता है। प्रसव, जिसे हम इस अवस्था को क्या कहते हैं, इसे हम प्रसव पूर्व अवस्था भी कहते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। आता है प्रसव पूर्व अवस्था में कितने दिनों का होता है, तो याद रखिएगा ये जो अवस्था होती है वो दो सौ अस्सी दिनों का होता है। ठीक है, तो ये पहली अवस्था हो गई। दूसरी अवस्था होती है वो बाल्यावस्था की होती है। ये कौन सी अवस्था है आपकी, बाल्यावस्था है। सॉरी, दूसरी अवस्था जो होती है वो शैशवावस्था की होती है। यहां से एक बार फिर से देखिएगा। सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहले कि बच्चा माता के गर्भ में होता है, जो क्या होता है दो सौ अस्सी दिन का होता है, ध्यान दीजिएगा। फिर बच्चा क्या होता है, शैशवावस्था में आता है। शैशवावस्था हम किसे कहते हैं, जब बच्चा माता के गर्भ से बाहर आ जाता है। तो माता के गर्भ से आता है तब बच्चा क्या होता है, जीरो से दो वर्ष के बीच होता है। माना जाता है कि बच्चा जो होता है शैशवावस्था में, शिशु अवस्था में जीरो से दो वर्ष होता है, और कहीं कहीं पर जीरो से पांच वर्ष को लिया गया है, क्योंकि कई ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जो मानते हैं कि बच्चों का जो शैशवावस्था होता है वो कितने दिन का होता है, जीरो से पांच वर्ष का होता है। दूसरी, इसके बाद हमारा ये पहला अवस्था हो गया गर्भावस्था, दूसरा आपका शैशवावस्था, तीसरी जो अवस्था है वो बाल्यावस्था है। बाल्यावस्था को भी आप देखेंगे दो भागों में बांटा गया है। जो बाल्यावस्था होती है उसे क्या माना जाता है, दो से बारह वर्ष, इसको डिवाइड किया जाता है दो भागों में। फिर बाल्यावस्था के बाद बच्चा किसमें आता है, आपके किशोरावस्था में। किशोरावस्था में बच्चा बारह से अठारह वर्ष का होता है। फिर युवावस्था में बच्चा क्या होता है, अठारह प्लस हो जाता है, और ये कब तक चलता है आपका, पैंतालीस वर्ष तक चलता है। फिर बच्चा प्रौढ़ावस्था में आता है। प्रौढ़ावस्था में बच्चा क्या होता है, फोर्टी फाइव प्लस हो जाता है। फिर फोर्टी फाइव से लेकर आपका सिक्सटी में जब बच्चा होता है तो वो प्रौढ़ावस्था में होता है। इसके बाद जो आपका वृद्धावस्था होता है वो साठ का प्लस होता है। अगर थ्योरी नहीं समझ में आती है तो चाइल्ड साइकोलॉजी का एक चीज क्या है कि हम इसे इमेज के थ्रू समझ सकते हैं, क्योंकि ये हमारे वास्तविक जीवन से संबंधित होता है। अब एक एक करके हम इस सारी अवस्थाओं को समझने का प्रयास करेंगे। सारी चीजों को नोट करते चलिएगा क्योंकि एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम देखेंगे गर्भावस्था, अर्थात ऐसी अवस्था जब बच्चा माता के गर्भ में होता है। ये विकास, हमारा जो डेवलपमेंट होता है ना, संपूर्ण डेवलपमेंट, संपूर्ण विकास, तो ये अवस्थाओं को कि किन किन अवस्थाओं में हम कैसे कैसे डेवलपमेंट को समझते हैं या देखते हैं। तो आपका जो गर्भावस्था होता है, तो गर्भावस्था में क्या होता है, बच्चों का शारीरिक विकास होता है माता के गर्भ में। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार एक बच्चे का डेवलपमेंट हो रहा है माता के गर्भ में। आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ने से पहले कि अवस्थाओं से आपका ना सवाल बनता है, इसको आप जरूर करिएगा, आंसर बताइएगा, क्रम में जमाने को आता है। अब देखिए आपसे सीक्वेंस पूछेगा, इसलिए मैं आपको कह रही हूँ कि सीक्वेंस आपको याद करना जरूरी है। सबसे पहले क्या होता है, गर्भावस्था या प्रसव पूर्व अवस्था, अर्थात जब बच्चा माता के गर्भ में होता है। दूसरी अवस्था कौन सी होती है, दूसरी अवस्था शिशु अवस्था की होती है, जब बच्चा शिशु होता है, बहुत बच्चा होता है, छोटा सा होता है। उसके बाद बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो तीसरी अवस्था कौन सी होती है आपकी, बाल्यावस्था होती है। चौथी आपकी कौन सी अवस्था होती है, किशोरा, जब बच्चा क्या होता है, ना तो पूरी तरह यंग होता है, ना थोड़ा, ना पूरी तरह से बच्चा होता है, तो हम उसे क्या कहते हैं, किशोरावस्था कहते हैं। फिर जब बच्चा और बड़ा होता है वो यंग एज में आ जाता है। फिर बच्चा थोड़ा सा बूढ़ा होने लगता है, मतलब बुढ़ापा की ओर बढ़ने लगता है, तो उसे हम प्रौढ़ावस्था कहते हैं। उसके बाद प्रौढ़ावस्था के बाद बच्चा जब साठ से ज्यादा उम्र का हो जाता है तो वो वृद्धावस्था में आता है। बस फिलहाल इतना याद रखिएगा कि जब अवस्थाओं आए तो अवस्थाओं से कैसे सवाल करता है, तो अवस्थाओं से आपसे क्रम पूछेगा तो क्रम को आपको याद रखना है। सबसे पहले शैशवावस्था, क्योंकि यहाँ पर क्या आएगा आपका, गर्भावस्था आता है, तो गर्भावस्था तो है नहीं, सबसे यहाँ पहला है मान लीजिए आपका गर्भावस्था, दूसरे में आपका आता है शैशवावस्था, दूसरा क्या है आपका शैशवावस्था, तीसरा आपका बाल्यावस्था आता है, ये तीसरी अवस्था है। किशोरावस्था तो आपकी चौथी अवस्था है, प्रौढ़ावस्था आपकी पांचवी अवस्था है। किशोरावस्था के बाद आपका युवावस्था आएगा, युवावस्था के बाद आपका क्या आएगा, प्रौढ़ावस्था, ये छठवीं अवस्था है। तो क्या ये सही सीक्वेंस में जमा हुआ है आपका? नहीं, ये गलत सीक्वेंस में जमा हुआ है, तो ये गलत हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा शैशवावस्था, ठीक है, दूसरी अवस्था है, यहाँ पर गर्भावस्था आएगा। शैशवावस्था के बाद आपका तीसरा क्या होता है, बाल्यावस्था होता है, फिर चौथा किशोरावस्था होता है, फिर पांचवा आपका क्या होता है, किशोरावस्था के बाद युवावस्था आता है। तो यहाँ पर तो युवावस्था नहीं दिया है, प्रौढ़ावस्था दिया है, तो ये आपका क्या हो गया, छठवीं अवस्था हो गई। जमाते जाएंगे। फिर बाल्यावस्था, ये तो गलत ही हो जाएगा क्योंकि यहाँ बाल्यावस्था जो वो तीसरी अवस्था और ऑलरेडी यहाँ पर दो अवस्था दिया हुआ है। ये आपकी चौथी अवस्था, ये आपकी पांचवी अवस्था और ये है आपका दूसरी अवस्था। तो ये पहले आना चाहिए, तो ये भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया, ये भी आपका गलत हो जाएगा। बाल्यावस्था पहले से दे दी, ये भी गलत हो गया, ये क्रम गलत जमा दिया तो ये भी गलत हो गया। तो आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन बी। तो इस तरह से आपको अवस्थाओं को समझना है, अवस्थाओं का क्रम याद रखना है, क्योंकि हमने विकास की अवस्था, विकास की विशेषताओं में देखा था कि जो अवस्था होता है, जो विकास होता है, वो एक सीक्वेंस में चलता है, एक क्रम में चलता है, तो ये क्रम है। चलिए आपके गर्भावस्था को समझिएगा। It is also called prenatal stage. Prenatal stage का मतलब होता है प्रसव पूर्व अवस्था। इसे हम क्या कहते हैं? प्रसव पूर्व अवस्था भी कहते हैं। नोट करते चलिएगा। This stage starts from the conception of the mother. Mother में इसका क्या होता है? माता जो होती है, माता के गर्भ में इसका क्या होता है? विकास प्रारंभ हो जाता है। The child stays in mother's womb for nine month और 280 डेज। नाइन मंथ का होगा बच्चा या तो 280 डेज का होता है, किसमें? माता के गर्भ में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या सवाल पूछ दिए देखिए, आप जैसे ही कंप्लीट किए टॉपिक, सवाल कैसे बनते हैं देखिएगा। गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? क्या 150 दिन लगते हैं? नहीं। 180 दिन लगते हैं? हाँ बिल्कुल। ये 390 दिन बहुत होता है, ये भी बहुत होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरी जो अवस्था है, ये अवस्था कितने होता है? ये जीरो से दो वर्ष का होता है। याद रखिएगा, शैशवावस्था इन्फेंसी आपका क्या होता है? जीरो से दो वर्ष का होता है। इसमें बच्चा क्या होता है? ज्यादा से ज्यादा ज्ञान इंद्रियों का प्रयोग करता है। इंद्रियां बहुत क्या होती हैं? तीव्र होती हैं आपके शैशवावस्था में, क्योंकि बच्चा जो होता है ना ठीक से चल पाता है, ना दौड़ पाता है, ना बोल पाता है, तो ये क्या करता है? इंद्रियों का ज्यादा प्रयोग करता है। Birth to two years of age, हमने देखा जीरो से क्या होता है इसका? दो वर्ष का एज होता है। In this stage the child is completely dependent to या ऑन द पेरेंट्स. कुल मिला के आपका जो शैशवावस्था में जो बच्चा होता है वो क्या होता है? कंप्लीटली पेरेंट्स पर डिपेंड होता है। अगर उसे कोई सामान चाहिए तो माता पिता ला कर जा रहे हैं, दे रहे हैं। उसे नहाना है तो मम्मी पापा नहला रहे हैं। कुछ भी काम करना है, खाना खाना है तो मम्मी पापा खिला रहे हैं। पेरेंट्स का मतलब सिर्फ मम्मी पापा से नहीं, यहाँ पर जो भी आपके साथ होती है, जो आपके फैमिली मेंबर्स होते हैं। तो इस समय बच्चा क्या होता है? छोटा सा रहता है, दो वर्ष का बच्चा रहता है। ये देखिए इतना छोटा सा बच्चा ये क्या करेगा? ये क्या कोई काम खुद से कर सकता है? नहीं कर सकता है। तो ये क्या होता है? कंप्लीटली अपने पेरेंट्स पर डिपेंड होता है। ये जो एज होती है वो निर्भरता की एज होती है, वो डिपेंडेंट की एज होती है, इसे ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। लैक ऑफ इथिक्स, इसमें क्या होता है? इस एज में नैतिकता का अभाव पाया जाता है। बच्चों में आप लोग नोटिस करिएगा कि जब आप बच्चों को कोई चोट या कुछ दिखाएंगे ना तो बच्चा आपका मुंह देखेंगे, फिर आपकी चोट को देखेंगे, फिर ऐसे देखेंगे, फिर आपका चेहरा देखेंगे। मतलब बच्चे कुछ एक्शन या रिएक्शन नहीं देते हैं क्योंकि उन्हें नैतिकता का अभाव होता है, उन्हें सही गलत पता ही नहीं होता है। वो बस शॉक्ड रहते हैं, वो बस एक्सप्रेशन देते हैं कि संवेग उसमें क्या होता है, इनमें बच्चों का बहुत तीव्र होता है। आप देखते होंगे कि इस एज में बच्चा जो होता है ना, संवेगों को प्रकट करता है। ऐसे आप लोगों को कभी आंख से देखेगा, आश्चर्य से देखेगा, कभी मुस्कुराएगा, कभी रोएगा, तो ये बच्चों में जो संवेग होता है वो क्या होता है, परिवर्तित होता रहता है। ये ज़्यादातर अपनी इंद्रियों का प्रयोग करते हैं। और बच्चों का जो देखिएगा, ऐसे नोटिस करिएगा बच्चों को कि जब आप बच्चों को कुछ खिलाते हैं ना, तो इनका जो स्वाद इंद्रिय भी होता है बहुत तीव्र होता है। आप जो चीज़ खा रहे हैं आपको तीखा नहीं लगेगा, बच्चों को हल्का सा भी आप तीखा देंगे तो इन्हें तुरंत पता चल जाता है। तो क्या होता है, इनका जो इंद्रिय होता है ना तेज होता है, एकदम शार्प होता है। प्रोसेस ऑफ प्राइमरी सोशियोलाइजेशन, बिल्कुल जब बच्चा क्या होता है माता के गर्भ से बाहर आता है तो समाज से जुड़ना प्रारंभ कर देता है। तो सबसे पहले वो किससे जुड़ता है, परिवार से। परिवार में मम्मी पापा और भी जो सदस्य होते हैं, तो ये परिवार क्या होती है, समाज की एक छोटी इकाई होती है। तो ये क्या होता है, प्राइमरी सोशियोलाइजेशन होता है, प्राथमिक समाजीकरण उसका प्रारंभ हो जाता है। सवाल आता है कि प्रारंभिक समाजीकरण कहाँ से प्रारंभ होता है, तो याद रखिएगा आपका जो शैशवावस्था है, शैशवावस्था से प्राथमिक समाजीकरण प्रारंभ हो जाता है, क्योंकि मामा, बुआ, चाचा इन सबसे क्या होता है, थोड़ा थोड़ा जुड़ने लगता है, ये लोगों से जुड़ने लगता है। गर्भावस्था में तो वो अंदर रहता है, बाहर से उसका कोई वास्ता ही नहीं है, तो प्राथमिक समाजीकरण प्रारंभ हो जाता है, क्योंकि फैमिली जो होती है, जो परिवार होता है, वो समाज की सबसे छोटी इकाई होती है। चलिए अब जो दूसरी अवस्था है वो है बाल्यावस्था, जिसे दो से बारह वर्ष में बांटा गया है। अब बाल्यावस्था के जो भी टाइप्स होते हैं, there are two types. Childhood जो होता है वो आपका टू टाइप्स में बटा होता है। सबसे पहला होता है आपका अर्ली चाइल्डहुड स्टेज, इसे हम क्या कहते हैं, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। याद रखिएगा बाल्यावस्था को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें पहली अवस्था है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कितने दिन का होता है, तो ये आपका होता है दो से छह वर्ष का होता है, याद रखिएगा। और जो आपका मिडिल चाइल्डहुड स्टेज है, इसे हम क्या कहते हैं, मध्य बाल्यावस्था या उत्तर बाल्यावस्था। तो इसका जो उम्र होता है वो कितना होता है, छह से बारह वर्ष का होता है। इमेज के थ्रू समझेंगे। ये देखिए बाल्यावस्था को दो भागों में बांटा गया है। ये बच्ची कितने में है, अभी ये दो से छह वर्ष के बीच की है ये, ठीक। अभी ये जो बच्ची है आपकी छह वर्ष की है, पांच से छह वर्ष की है। अब ये बच्ची क्या हो रही है, बड़ी हो गई है। यही बच्ची, ये इस बच्ची की जो उम्र है वो छह से बारह वर्ष के बीच है। तो बाल्यावस्था दो भागों में बटा हुआ है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। पहला जो है वो आपका उत्तर पूर्व बाल्यावस्था है और दूसरा आपका उत्तर बाल्यावस्था है। पहली आपकी पूर्व बाल्यावस्था और दूसरा आपका उत्तर बाल्यावस्था।
अर्ली चाइल्डहुड स्टेज और मिडिल चाइल्डहुड स्टेज, इसे याद रखिएगा। अवस्थाओं से या तो आपको क्रम में जमाने को दे देगा तो आपको क्रम याद रखना है। सबसे पहले आपका गर्भावस्था, दूसरा शैशवावस्था, तीसरा बाल्यावस्था, चौथा आपका किशोरावस्था, पांचवा युवावस्था, छठवां प्रौढ़ावस्था, सातवां वृद्धावस्था। ज्यादातर जो आपके सवाल होते हैं वो किशोरावस्था तक आते हैं, युवावस्था के बाद से सवाल नहीं आते हैं। किशोरावस्था तक सबसे ज्यादा सवाल किया जाता है। किशोरावस्था हम समझेंगे, इसे तनाव और तूफान की भी अवस्था कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें बच्चा बहुत ज्यादा विचलित होता है। क्यों होता है, कैसे होता है, ये हम आगे टॉपिक में देखेंगे। आगे चलते हैं। अब इससे कैसे सवाल बनेंगे आपके, बाल्यावस्था से कैसे सवाल बनते हैं देखिएगा। बाल्यावस्था होती है, देखिए डायरेक्ट सवाल कर देता है आपसे, बाल्यावस्था होती है तो हमने क्या देखा था कि बाल्यावस्था दो से बारह वर्ष की होती है, तो यहाँ पास क्या लिखा है, बारह वर्ष, ठीक। तो ये लास्ट स्टेजेस होता है आपके बाल्यावस्था में। इसके बाद जो बच्चा होता है वो किशोरावस्था में आने लगता है, उसका किशोरापन शुरू हो जाता है। अब आता है, हमने देखा बाल्यावस्था। बाल्यावस्था को भी दो भागों में बांटा गया है, एक अर्ली चाइल्डहुड स्टेज जिसे हम क्या कहते हैं, पूर्व बाल्यावस्था कहते हैं, और दूसरा उत्तर बाल्यावस्था जिसे हम मिडिल चाइल्डहुड स्टेज कहते हैं। सबसे पहले हम पूर्व बाल्यावस्था को समझेंगे। क्या होता है पूर्व बाल्यावस्था? पूर्व बाल्यावस्था आपका दो से छह वर्ष या सात वर्ष का होता है। इसमें curiosity is high in this stage. इसमें क्यूरियोसिटी क्या होती है, बहुत हाई लेवल में होती है। क्यूरियोसिटी का मतलब क्या होता है, जिज्ञासा। बहुत बच्चा ना बहुत अधिक क्या होता है, जिज्ञासु होता है। वो आग को छूने का प्रयास करता है, पानी को छूता है, वो तरह तरह के सवाल करते हैं कि मैं छोटा क्यों हूँ, आप बड़े क्यों हो, मैं क्यों ये काम नहीं कर सकता हूँ। तो ये ना बच्चे बहुत ज़्यादा जिज्ञासु होते हैं। तो इसमें जो पॉइंट्स को दर्शा रहा है, बच्चा क्या होता है, इसमें जिज्ञासु बहुत ज़्यादा होता है, इसमें जिज्ञासु प्रवृत्ति होती है, वो बच्चों में बहुत तेज होती है। तीसरा है, this stage is also called the age of toys. बच्चा जो दो से छह वर्ष के बीच जो बच्चा होता है, आप देखिएगा ये बच्चा है, चलिए इमेज तो नहीं है, ऐसे समझिए कि जब बच्चा दो से छह वर्ष का होता है ना, तो देखिएगा वो खिलौनों से बहुत अधिक खेलता है। मतलब उसका कोई दोस्त यार नहीं होता, उसे दोस्तों से किसी और से कोई मतलब नहीं होता है, वो अपने में मगन रहता है, खिलौनों के साथ अधिक खेलता है। यही कारण है कि इसे टॉय एज कहा जाता है। सवाल डायरेक्ट पूछ देता है कि खिलौनों की अवस्था किसे कहते हैं, तो याद रखिएगा खिलौनों की अवस्था पूर्व बाल्यावस्था को या अर्ली चाइल्डहुड स्टेज को कहा जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि this is a critical stage in language acquisition. बच्चा क्या करता है, भाषा का अर्जन प्रारंभ कर देता है। बच्चा आसपास से जो भी लैंग्वेज देखता है उसे ग्रहण करता है। क्योंकि इस एज में बच्चा बहुत छोटा होता है, उसका उतना मानसिक विकास नहीं हुआ रहता, इसलिए इसे थोड़ा सा क्या होता है, दिक्कत होता है। लेकिन बच्चा जो होता है, आप जो भी भाषा का प्रयोग करते हैं, जो भी बोलते हैं, अगर आप तू तू ते ते करके बोलेंगे, आप छत्तीसगढ़ी बोली में बात करेंगे, इवन इंग्लिश में भी बात करेंगे, तो उस भाषा को भी बच्चा क्या करेगा, अर्जित करेगा, ग्रहण करेगा, एक्वायर करेगा। तो भले उसे थोड़ी दिक्कत होती है पर बच्चा स्टार्ट कर देता है इस एज में। आगे देखिएगा, in this stage the child is more active in imaginative games. कहने का मतलब ये है कि जितने भी इमेजिन गेम होते हैं ना, बच्चा कल्पनाओं के गेम में उसे चोर बनने का मन करता है, चोर पुलिस वाला गेम ज्यादा खेलता है, अचानक से वो आर्मी वाला बन जाता है, पुलिस बन जाता है, फिर वो डॉक्टर भी बनता है, तो वो कल्पना करता रहता है, अपनी कल्पनाओं में खोया रहता है। वो थोड़े भी किसी चीज को देखेगा तो क्या करता है, इमेजिन करना प्रारंभ कर देता है। तो उसको कल्पनात्मक जो खेल होते हैं ना, वो बहुत ज्यादा पसंद होते हैं। तो ये क्या है, हमारे अर्ली चाइल्डहुड की विशेषताएं हैं। आगे देखेंगे अर्ली चाइल्डहुड स्टेज से देखिए डायरेक्ट सवाल पूछ दिया, खिलौनों की आयु कहा जाता है, तो याद रखिएगा उत्तर बाल्यावस्था को नहीं कहा जाता, इनमें से सभी तो हो ही नहीं सकता। शैशवावस्था में तो बच्चा उस काबिल ही नहीं होता, वो वो तो पूरा डिपेंड होता है किसी और पे, तो खेलने की बात ही नहीं है, तो यहाँ पर गलत हो गया। तो पूर्व बाल्यावस्था को क्या कहा जाता है, खिलौनों की अवस्था कहा जाता है। इसी के साथ उत्तर बाल्यावस्था को जब बच्चा क्या होता है आपका छह से बारह वर्ष के बीच होता है, तो वो क्या होता है, दोस्तों के साथ बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होने लगता है, खेलना प्रारंभ कर देता है। अगर आपसे पूछ दे, याद रखिएगा, अगर आपसे पूछ दे खिलौनों की अवस्था किसे कहते हैं, तो आप याद रखिएगा पूर्व बाल्यावस्था को खिलौनों की अवस्था कहते हैं। जबकि अगर आपसे खेलों की अवस्था पूछे, डिफरेंस दोनों में याद रखिएगा, खिलौनों की अवस्था, खिलौनों की अवस्था तो आपका क्या होगा, पूर्व बाल्यावस्था होगा, ठीक। लेकिन खेलों की अवस्था पूछे तो याद रखिएगा खेलों की अवस्था आपका क्या होगा, उत्तर बाल्यावस्था होगा। दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया, क्योंकि बच्चा छोटा रहता है तो खिलौनों से अधिक खेलता है, जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसे देखिए हाइड एंड सीक वाला गेम बहुत अच्छा लगता है, चोर पुलिस बनना बहुत अच्छा लगता है, उसको रनिंग करना पसंद होता है, जंप करना पसंद होता है, और भी खो खो कबड्डी जितने भी गेम्स होते हैं उसमें बच्चा क्या होता है, इंटरेस्ट दिखाता है, उसे क्रिकेट खेलना पसंद होता है। तो ये सारी चीजें क्या कर रहा है, दर्शा रहा है कि बच्चों को खेल बहुत पसंद होता है, किसमें, आपके उत्तर बाल्यावस्था में। इसीलिए खेलों की अवस्था आपको उत्तर बाल्यावस्था को कहा जाता है और खिलौनों की अवस्था आपके पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पूर्व बाल्यावस्था, क्योंकि इसमें हमसे खिलौनों की आयु या खिलौनों की अवस्था पूछा है। क्वेश्चन आपके ऐसे ही बनेंगे, वो थोड़ा बस थोड़ा बोड़ा बस क्या करेगा, मॉडिफाई करेगा, बाकी क्वेश्चन आपके ऐसे ही रहेंगे। कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहेगा तो क्वेश्चन कैसे भी पूछ दे आप बना लेंगे।
निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? हमें क्या बताना है? नहीं है बताना है। तो नहीं है पूछा है तो दल या समूह में रहने की अवस्था, बच्चा क्या होता है? दो से छह वर्ष का होता है। तो क्या बच्चा इस समय ग्रुप में रहता है? नहीं, वो पहचान भी नहीं पाता है, वो थोड़ा उसको समय लगता है पहचानने में। ओवरऑल जो बच्चे होते हैं ना दो से छह वर्ष के बीच, तो लोगों में समूह में रहना कम पसंद करते हैं, वो अपनी दुनिया में रहते हैं, वो खिलौनों के साथ ज्यादा खेलना पसंद करते हैं। तो नहीं ये पूछा है तो दल और समूह में तो बच्चे नहीं रहते हैं, इसीलिए दल और समूह की अवस्था किसे कहा जाता है? आपके उत्तर बाल्यावस्था को कहते हैं, क्योंकि उस समय बच्चा मित्र बनाना प्रारंभ कर देता है, बच्चा स्कूल जाना, छह वर्ष के बाद बच्चा क्या करता है, स्कूल जाना स्टार्ट कर देता है, तो उसके दोस्त यार बनना शुरू हो जाते हैं, तब आपका क्या बनता है, दल और समूह बनता है। तो ये वाली जो क्वालिटी है वो किसमें है? आपके उत्तर बाल्यावस्था में है, याद रखिएगा, उत्तर बाल्यावस्था। अनुकरण करने की अवस्था, बिल्कुल बच्चा बहुत ज्यादा ना नकलची हो जाता है। आपका जो स्लीपर होगा वो आपका स्लीपर पहनेगा, आप जो बात करोगे उसका एक्टिंग करेगा, आप वो जैसा आपको देखेगा, आप खाना बनाओगे तो आपके साथ भी खाना बनाएगा। तो बच्चा क्या करता है, अनुकरण करता है, अनुकरण मीन्स नकल करता है। तो नकल करने की अवस्था बिल्कुल सही है, बच्चा इसमें नकल करता है। प्रश्न करने की अवस्था, बिल्कुल बच्चा क्या होता है, आपसे तरह तरह के सवाल करते हैं। अगर आप उसको कोई सामान वो मांग रहा है, अगर आप नहीं दोगे ना तो आपसे पूछेगा क्यों, कैसे, ऐसा क्यों, आप ऐसा क्यों कर रहे हो। आप उसको डांटोगे तो आपको क्वेश्चन मार्क में देखेगा कि ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो इस तरह में बच्चों में क्या होता है, प्रश्न करने की आदत होती है, तरह तरह की जिज्ञासा होते हैं। आप बच्चे को जितना मना करोगे ना इस सामान को मत छुओ, वो उतना ही उस सामान को छूता है। क्यों? क्योंकि उसमें जिज्ञासा बहुत ज्यादा होती है। तो ये भी सही है कि प्रश्न करने की अवस्था, खिलौ खेलने की अवस्था। देखिए यहाँ पर पूछा है पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है, तो यहाँ पर दिए दल और समूह में रहने की अवस्था, ये तो बिल्कुल उत्तर बाल्यावस्था की विशेषता है। और चौथा है आपका खेलने की अवस्था, यहाँ पर खेलने की जगह खेलों की अवस्था आ जाएगा, खेलों की अवस्था तो एक साथ तो हो नहीं सकता, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा। खेलने की अवस्था भी किसे कहा जाता है, आपके उत्तर बाल्यावस्था को कहा जाता है। ठीक, स्टेजेस ऑफ यहाँ पर टॉय एज होगा, खेलों की नहीं होगा, क्योंकि दोनों एक साथ तो हो नहीं सकता, क्योंकि इस बच, एज में बच्चा क्या होता है, छोटा रहता है, समूह में नहीं रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब आते हैं middle childhood, middle childhood stage मतलब उत्तर बाल्यावस्था, 6 से 12 वर्ष की अवस्था। क्या होता है इस एज में? तो ये होता है अर्ली स्कूल स्टेज होता है। मैंने बताया कि जब बच्चा 6 वर्ष का होता है तो क्या करता है, वो स्कूल जाना प्रारंभ कर देता है। तो पहली विशेषता क्या हो गई, अर्ली स्कूल स्टेज, प्रारंभिक विद्यालय का ये अवस्था होता है। दूसरा डर्टी स्टेज, इसे गंदी अवस्था क्यों कहा जाता है? क्योंकि बच्चा इसमें बहुत ज्यादा धूल मिट्टी उसे ज्यादा पसंद होता है, दिन भर इसी में सना रहता है, इसी कारण इसे डर्टी स्टेज कहा जाता है। तीसरा गेम्स स्टेज, हमने बताया कि बच्चा क्या होता है, खेलों के प्रति अधिक आकर्षित होता है, इसीलिए इसे, इसे क्या कहते हैं, गेम्स स्टेज कहते हैं या खेलों की अवस्था कहते हैं। तो इन सारे पॉइंट्स को नोट करते चलिएगा। इसे साथ में गैंग एज भी कहते हैं। क्यों गैंग एज कहते हैं? क्योंकि बच्चा दोस्त बनाना प्रारंभ कर देता है, उसका अपना एक ग्रुप होता है और हर ग्रुप में एक लीडर होता है, हर बच्चा अपने आप में नेता होता है। तो ये ग्रुप एज को दर्शा रहा है, गैंग एज को दर्शा रहा है। यूनिक पीरियड ऑफ लाइफ, बिल्कुल आज आप जिस स्टेज में आप हमेशा कहते हो कि बचपन बहुत बेस्ट था, तो उस बचपन में ना आप इसी स्टेज में थे। आप बचपन का यही 6 से 12 वर्ष को याद करते हो। ये जो बचपन होता है ना, ये 6 से 12 वर्ष का वाकई में ये बहुत यूनिक होता है। ना कोई लाइफ का टेंशन, ना कोई प्रेशर, ना किसी होमवर्क नहीं हुआ है तो ठीक है थोड़ा सा डांट खा लेंगे, मार खा लेंगे, उससे ज़्यादा कोई टेंशन नहीं होता। तो ये क्या होता है, यूनिक एज होता है। कौन सा आपका उत्तर बाल्यावस्था या middle childhood. Stages of logical thinking, बच्चा इस, इस स्टेज में आने के बाद क्या करता है, तर्क लगाना प्रारंभ कर देता है, वो सोचने लगता है। अगर वो बंदूक देखेगा तो सोचेगा ये किससे बना है, एक और बंदूक दे दोगे तो दोनों में कंपेयर करने लगता है। कोई भी चीज़ देखेगा तो उस पर वो क्या करता है, डिस्कवर टाइप से हो जाता है, खोजबीन करने वाला हो जाता है, खोज करता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है। यहीं से जो बच्चे का जो भविष्य होता है ना वो प्रारंभ हो जाता है, दिखने लगता है कि कौन सा बच्चा क्या बनेगा, क्योंकि इसमें बच्चा तर्क करना प्रारंभ कर देता है, लॉजिकल लगाना शुरू कर देता है। उसकी जो लॉजिकल थिंकिंग होती है, लॉजिकल थिंकिंग जो होती है वो किसी भी बच्चे के सोच को ना ब्रॉड करती है, उसे विस्तारित करती है। तो बच्चा क्या करता है, लॉजिकल थिंकिंग इसका स्टार्ट हो जा, स्टार्ट हो जाता है। ये स्टेज ही लॉजिकल थिंकिंग की होती है। अगर कोई बड़े आपसे ना कोई चीज़ छुपा रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, तो आप लोग, वो बच्चा क्या होता है, देखने लगता है ऐसे कि मुझे पता है, मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं। तो बच्चा क्या होता है, लॉजिकल थिंकिंग लगाने लगता है। तो यही कारण है। तो ये क्या हो गया आपका उत्तर बाल्यावस्था की अवस्था। चलिए क्या सवाल बनेगा उत्तर बाल्यावस्था से, तो देखिएगा उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगता है। तो देखिए जो उत्तर बाल्यावस्था होता है ना, इसमें बच्चा क्या करता है, लॉजिकल थिंकिंग करता है, तर्क लगाना शुरू कर देता है। इस स्टेज में जो बच्चा होता है ना वो सामानों में अंतर करना शुरू कर देता है। बच्चों को अगर आप किसी सामान का वजन बताओगे तो समझ जाएगा, और उसकी लंबाई बताओगे तो समझ जाएगा, उसका मोटाई बताओगे, कुल मिला के अगर आप किसी क्षेत्र का एरिया भी बताओगे, क्षेत्रफल भी बताओगे तो सारी चीज़ें वो समझ जाता है। मतलब बच्चा भी इतना डेवलप्ड हो गया है कि आप चाहें तो कोई भी चीज़ बताएं तो वो, अगर आप उसे शेप्स पढ़ा रहे हैं या कोई भी चीज़ पढ़ा रहे हैं तो बच्चा उसे स्पष्ट रूप से समझने लगता है। इसमें पूछा है कि किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगता है, बच्चा द्रव्यमान में अंतर समझने लगता है, संख्या क्या होता है और क्षेत्र में क्या हो, इन तीनों में डिफरेंस समझने लगता है। यहाँ पर एक ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और ये तीनों को मिला के ऑप्शन डी सही है। ठीक, बच्चा मास, नंबर और एरिया तीनों में डिफरेंस करने लगता है, मतलब उसका जो दिमाग होता है इतना विकसित हो जाता है। किस अवस्था में? उत्तर बाल्यावस्था में, 6 से 12 वर्ष की अवस्था में। अब आता है किशोरावस्था। जो किशोरावस्था होता है वो 12 प्लस होता है, इसे हम 18 या 21 भी ले लेते हैं। कई ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिनके आधार पर स्टेजेस को अलग-अलग रूपों में बांटा गया है। सामान्यतः जो आपका किशोरावस्था होता है वो 12 से 18 वर्ष का होता है। किशोरावस्था में क्या होता है ना कि बच्चा जो होता है वो बहुत सारे चीज़ों से संघर्ष करता है, क्योंकि इसमें ऐसे शारीरिक परिवर्तन होते हैं, इनमें कई ऐसे हार्मोनल चेंजेस होते हैं कि ये समझ में ही नहीं पाते कि आखिर हमारे साथ हो क्या रहा है। किशोरावस्था ऐसी अवस्था होती है ना जिसमें बच्चा ना तो पूर्णतः बालक रहता है ना तो पूर्णतः यंग रहता है। जो बड़े होते हैं वो इन्हें बच्चे समझते हैं और ये अपने आप को बड़े समझते हैं, तो आपस में क्या चलता है, इन लोगों का संघर्ष चलता है। ये अपनी बातें खुलकर बड़ों से नहीं कह पाते हैं और बड़े भी जो होते हैं वो इन्हें ठीक से नहीं बता पाते। कभी-कभी इनकी परिपक्वता को, इनके चेंजेस को निगेटिव वे पे लिया जाता है, जो अपने आप में बहुत क्या होता है, कष्टदायी होता है। यही कारण है कि किशोरावस्था को तनाव और तूफान की अवस्था कहा जाता है। इसके अलावा जो किशोरावस्था होती है इसमें हमने समझा चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, दोनों ही के ही बॉडी में क्या होते हैं, बहुत सारे चेंजेस आते हैं। क्योंकि जो हमारा शारीरिक विकास होता है वो अन्य विकास से संबंधित होता है, इसीलिए जब हमें शारीरिक परिवर्तन होते हैं तो हमारे जितने भी विकास होते हैं, चाहे वो नैतिक विकास हो, सामाजिक विकास हो, आर्थिक विकास हो, सांस्कृतिक विकास हो, संज्ञानात्मक विकास हो, कोई सा भी विकास का एरिया हो, वो सारे क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं। क्योंकि शरीर में ही इतने सारे चेंजेस होते हैं। इसमें बच्चा बहुत गुमसुम गुमसुम रहता है। होता क्या है कि इस स्टेज में ये बच्चा विपरीत लिंग के प्रति आकर्षित होता है, चाहे आपका बालक बालिका के प्रति, बालिका बालक के प्रति। पर सामान्यतः समाज में इसे क्या ले लिया जाता है, निगेटिव ले लिया जाता है, जबकि ये नेचुरल होता है। हमें इस बारे में बच्चों से खुल के बात करना चाहिए कि ये होता है और हमें बच्चों को इन सब चीज़ों से कैसे बचाना चाहिए, कैसे इसके सोल्यूशन तक पहुंचा जा सकता है, ये सारी बातें हमें बताना चाहिए। इस एज इस एज में बच्चा क्या होता है, बहुत सारी चीज़ों को आकर्षित होता है, बहुत सारी नई नई, वो उसकी अपनी अलग दुनिया बनने लगती है। वो पेरेंट्स से और बड़े लोगों से दूर हटकर वो अपने जो सदस्य होते हैं ना, जो अपने ग्रुप के लोग उनमें सक्रिय सदस्य बनने लगता है। तो फैमिली जो होती है उनसे थोड़ा सा ये दूर होने लगता है। और इसके अलावा क्या होता है, इसके अलावा क्या होता है कि जो फैमिली होती है बच्चों की गलतियां, क्योंकि जब हम जिस स्टेज में होते हैं, किशोरावस्था ऐसी अवस्था होती है ना कि इसमें हर चीज़ बहुत नया होता है, आपका अनुभव नया होता है, आपके साथ जो भी चीज़ें, आप में जो शारीरिक परिवर्तन वो भी नया होता है। तो ऐसे में बच्चे बहुत सारे क्या होते हैं, गलतियों को करते हैं, उसे गलती नहीं कह सकते, ये नेचुरल होता है। और और समझने का प्रयास करेंगे कि हम क्या देख रहे थे कि किशोरावस्था में क्या होती है, बहुत सारी चेंजेस होते हैं जिसके कारण बच्चे क्या करते हैं, नए नए अनुभव, नए नए एक्सपीरियंस और जिज्ञासा के चलते कई ऐसे काम करते हैं जिसे समाज में गलत माना जाता है। लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है, क्योंकि ये एज ही ऐसा है, ये नेचुरल होता है। बच्चों का विपरीत लिंग के प्रति आकर्षित होना, ठीक है, उनके प्रति आगे बढ़ना, ये नेचुरल है, क्योंकि बॉडी में ही ऐसा चेंजेस है, ऐसा वो डिमांड ही ऐसा है, तो ये होता है। तो हमें as a parents, as a hostel warden, क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं, तो as a hostel warden, as a parents आप लोगों को क्या करना चाहिए कि बच्चों से खुलकर बात करनी चाहिए, क्योंकि वो बच्चे उस समस्याओं से अभी गुजरना स्टार्ट की हैं और आप उस समस्याओं से निकल चुके हैं। तो आप लोग इस बारे में जितना खुलकर बात करेंगे बच्चे उतना ही कम गलती करेंगे। लेकिन अगर आप बच्चों की गलतियों को बहुत ज़्यादा बड़ा बना देंगे तो वो बच्चा क्या होगा, अपराधी जैसा अनुभव करेगा। और हो सकता है ऐसे बहुत केस मिलते हैं जब बच्चा सुसाइड कर लेता है, उसे इतनी आत्मग्लानि होती है। तो ये सब नेचुरल है, लाइफ में जो भी हो रहा है वो नेचुरल है, इस बारे में हमें खुल के बात करनी चाहिए। अगर आप Hostel Warden हैं, आप बच्चे को गलती करते देख रहे हैं, तो आप उन्हें एक बोला जाता है कि जब बच्चा, फिर से मैं रिपीट करूंगी, मैं कई बार कहती हूँ कि जब बच्चा शैशवावस्था में होता है, शिशु होता है, छोटा होता है, तो उसे आप लाड प्यार से रखें। लेकिन जब बच्चा बाल्यावस्था में आता है तो बच्चों के साथ थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो जाएं, उन्हें थोड़ा सा नियम में रखें, उनके अंदर ऐसी भावनाएं प्रकट करें कि वो हर काम को एक डिसिप्लिन के साथ करे। डिसिप्लिन उन पर थोपे नहीं जबरदस्ती, पर उन्हें उस काबिल बनाए कि वो हर चीज़ एक टाइम पे करे। फिर आता है आपका किशोरावस्था। किशोरावस्था में आपको हमेशा बच्चों के साथ मित्रतापूर्वक व्यवहार रखना चाहिए, क्योंकि बच्चा अपने आप में ही क्या करता है, संघर्ष करता रहता है। यही कारण है कि इसे तनाव और तूफान की अवस्था कहा जाता है। अब इससे क्या-क्या सवाल बनेंगे देखिएगा। पहला सवाल, तनाव और क्रोध की अवस्था किसे कहा जाता है? अभी हमने डिस्कस किया, किशोरावस्था को कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें कई ऐसे शारीरिक परिवर्तन होते हैं। अगला कि निम्न में से किस स्तर में बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं? हमने देखा कि किशोरावस्था में बच्चा क्या होता है, बड़ों से दूर, बल्कि अपने जो आ, साथ के होते हैं, जो हम उम्र होते हैं, उनके प्रति क्या होते हैं, जुड़ने लगते हैं, उनके सक्रिय सदस्य बनने लगते हैं। सक्रिय सदस्य मतलब उनका एक अपना ग्रुप बनने लगता है। अगर आपसे पूछे ग्रुप तो बाल्यावस्था, लेकिन अगर सक्रिय सदस्य पूछे तो किशोरावस्था। चलिए आगे देखते हैं।
जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, तो ये हम अगली कक्षा में देखेंगे। आज हमने विकास की अवस्थाओं को देखा, जिसमें पहली अवस्था आपकी प्रसव पूर्व अवस्था थी, जिसमें बच्चा माता के गर्भ में होता है। दूसरी अवस्था हमने शैशवावस्था देखा, जिसमें बच्चा जीरो से दो वर्ष का होता है। उसके बाद हमने बाल्यावस्था को देखा। बाल्यावस्था जिसे दो भागों में बांटा गया है, जब बच्चा बड़ा होने लगता है तो वो किशोरावस्था में प्रवेश करता है। किशोरावस्था में जब वो प्रवेश करता है तो उसमें बहुत सारे बदलाव आते हैं, जिसके कारण वो बहुत तनाव महसूस करता है। इसी कारण इसे तनाव और तूफान की अवस्था कहा जाता है। तो आज हमने विकास की अवस्थाओं को समझा। कल हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you.
अब करंट अफेयर्स की तैयारी होगी और भी आसान, क्योंकि जितने भी विद्यार्थी हो, चाहे आप किसी भी कोचिंग से क्यों ना हो, आप बिल्कुल निःशुल्क हमारे संस्था पर आकर पढ़ सकते हैं ऑफलाइन, बिल्कुल फ्री। समय होगा शाम को पांच बजे, माह के प्रत्येक दूसरे शनिवार को, और जगह होगा competition community, Mangla Chowk, Bilaspur. Thank you.